हेलो एवरीवन फ्रेंड्स, आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट और गुड न्यूज़ लेकर आया हूँ। सावित्रीबाई फुले pune university के सभी स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट न्यूज़ है, क्योंकि यदि आपको ऑनलाइन या ऑफलाइन एग्ज़ाम में कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप यूनिवर्सिटी को एक एप्लीकेशन लिख सकते हैं। एप्लीकेशन ऑनलाइन ही लिखना है, कैसे लिखना है आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ और वीडियो में आपको लास्ट तक बने रहना है। और सावित्रीबाई फुले pune university के बारे में ऐसे ही लेटेस्ट आपको वीडियो चाहिए, नोटिफिकेशन चाहिए तो आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारा ये यूट्यूब चैनल बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो फ्रेंड्स चलिए आप देख सकते हैं, आपको सावित्रीबाई फुले pune university को आपके ऑनलाइन एग्ज़ाम में या ऑफलाइन एग्ज़ाम में जो भी प्रॉब्लम आए थे तो यूनिवर्सिटी को आपको एप्लीकेशन कैसे भेजना है इसके बारे में अभी आपको ट्यूटोरियल वीडियो आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सावित्रीबाई फुले pune university, ऐसा आपको गूगल क्रोम पर सर्च करना है और सर्च करने के बाद आपके सामने सावित्रीबाई फुले pune university की वेबसाइट आ जाएगी। उस पर क्लिक करके इस तरह के फॉर्म में आपको सावित्रीबाई फुले pune university की वेबसाइट ओपन करनी है और ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं online offline examination query registration form. तो आप यहाँ पर देख सकते हैं final year, final semester, online examination और अंतिम वर्ष व बॅकलॉग परीक्षा समस्या नोंदणी अर्ज 12 अक्टूबर 2020 पासून सुरू झालेल्या परीक्षांसाठी। तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने गूगल फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने क्लिक किया है तो यहाँ पर गूगल फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो ये है गूगल फॉर्म, इस पर आपको आ, कुछ इन्फॉर्मेशन भेजनी है। आप देख सकते हैं Savitribai Phule Pune university online offline examination query registration form, अंतिम वर्ष व बॅकलॉग परीक्षा समस्या नोंदणी दिनांक 12 अक्टूबर 2020 पासून सुरू झालेल्या परीक्षांसाठी। तो आप देख सकते हैं नीचे आपका फुल नेम राइट करना है और नीचे पी आर एन नंबर यहाँ पर डालना होगा। आपकी जो भी फैकल्टी है साइंस कॉमर्स यहाँ पर आपको चूज़ करना है। उसके बाद आपका एग्जामिनेशन मोड ऑनलाइन या ऑफलाइन जो भी था वो चूज़ करना है। उसके बाद आपका सब्जेक्ट कोड आपके हॉल टिकट पर लिखा होगा सब्जेक्ट कोड क्या है वो यहाँ पर डालना है। सब्जेक्ट नेम सपोज इंग्लिश है तो इंग्लिश, मराठी है तो मराठी यहाँ पर राइट कर सकते हैं। डेट ऑफ एग्जामिनेशन टेस्ट, आपकी एग्ज़ाम कब थी, सपोज इंग्लिश के सब्जेक्ट में आपको प्रॉब्लम आया था, फिर आप इंग्लिश का सब्जेक्ट की डे एग्ज़ाम डेट कब थी तो यहाँ पर एग्ज़ाम डेट आपको डालनी होगी। उसके बाद आपका जो स्टूडेंट ईमेल आईडी है, स्टूडेंट ईमेल आईडी यहाँ पर डालना होगा और स्टूडेंट मोबाइल नंबर यहाँ पर डालना होगा। आप नीचे देख सकते हैं प्रॉब्लम फेस, आपको जो भी प्रॉब्लम आया है, सपोज लॉगिन इशू है, नो एक्टिव टेस्ट है, मीडियम इशू, लैंग्वेज इशू, जो भी प्रॉब्लम आया था यहाँ से आपको चूज़ करना है। और आपको कोई भी अदर प्रॉब्लम है तो यहाँ पर फीडबैक लिखकर आप भेज सकते हैं और आपको उसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक करना है। आपका मैसेज यूनिवर्सिटी को मिल जाएगा और आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को सभी स्टूडेंट को आपको शेयर करना है ताकि सभी को इस एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में पता चले और सभी स्टूडेंट ये कर सके। तो फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।